दोस्तों, बात आज हो रही है कि गाड़ी में dash cam kya hota hai, किस लिए काम में आता है। अब ये चीज़ जो है वो ज़्यादा इंडिया के अंदर आप देख नहीं पाएंगे, बहुत से गाड़ियों में ये चीज़ होती भी नहीं है। लेकिन ये चीज़ लगाना क्यों ज़रूरी है और क्या ये काम करता है और अलग-अलग कंपनियों के जो डैश कैम्स आते हैं इनके अंदर फीचर्स क्या-क्या दिए हुए होते हैं और क्यों ये एक नॉर्मल कैमरा से अलग होते हैं, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, dash cam जो है वो आपके नॉर्मल कैमरा से बहुत अलग होता है। ये एक बहुत ही कॉम्पैक्ट डिवाइस होता है जो कि आपकी गाड़ी के विंडशील्ड के ऊपर अंदर से लगता है और इसकी जो लेंस है वो इस तरीके से प्रॉपर सेट होती है कि उसको पूरा रोड का व्यू जो है वो विंडशील्ड के थ्रू मिलता रहे। और ये जैसे ही आप गाड़ी को चालू करते हैं ये चालू हो जाता है। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है क्योंकि ये रिकॉर्ड करता रहता है। अगर, अ, रास्ते के ऊपर अनफॉर्चुनेटली कोई आपका एक्सीडेंट हो जाए तो वो पूरे एक्सीडेंट के वाकये को पूरी तरीके से रिकॉर्ड कर लेगा, जिससे कि आगे चलकर आपको अगर इंश्योरेंस क्लेम करना है तो तब आप इस क्लिप को दिखा सकते हैं। आगे चलकर अगर कुछ कोर्ट केस हो गया तो तब भी आप इसको एज ए एविडेंस के तौर पर दिखा सकते हैं। तो इसकी वजह से ये चीज़ बहुत ज़्यादा काम की साबित होती है। इसी के साथ साथ कुछ कुछ हाई एंड कैमराज ऐसे भी होते हैं डैश कैम्स जो कि गाड़ी के एक रियर में भी लगते हैं और वो जैसे ही आप गाड़ी को पार्क कर लेते हैं तो वो पार्क मोड में भी चले जाते हैं और तब भी वो रिकॉर्ड करते रहते हैं। जैसे कि अगर कोई चोरी वगैरह करने की कोशिश हो गाड़ी की तो भी ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो जाती है। तो आपके पास एक कॉन्क्रीट एविडेंस रहता है कि आपकी गाड़ी के साथ किसने छेड़खानी की है, किसने चोरी करने की कोशिश की है या कुछ नुकसान पहुंचाया है, तो ये आपको पता चलता रहता है। तो अब बात ये करते हैं कि ये dash cam चलता कैसे है। कई लोग ये समझते हैं कि ये बैटरी से चलता है, लेकिन ये बैटरी से नहीं चलता है। इसको आपको एक प्रॉपर पावर कनेक्शन देना पड़ेगा। जनरली ये डैश कैम्स जो होते हैं वो आपकी गाड़ी का जो सिगरेट लाइटर या अभी उसको पावर आउटलेट कहा जाता है, तो उसके अंदर जो है वो एक वायर जोड़ दी जाती है इसकी और वहाँ से ये पावर ले लेता है। अगर आप ये नहीं चाहते हैं कि आपका पावर आउटलेट से वो पावर ले, तो आप इसको डायरेक्टली आपके गाड़ी के फ्यूज़ बॉक्स के अंदर भी, अ, वायर अप कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक थोड़ा सा प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा। अगर कुछ प्रॉब्लम भी होता है तो भी, अ, यहाँ पर dash cam को कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि वहाँ पर फ्यूज़ जो है वो खाली ख़राब हो जाएगा। तो इसकी वजह से एक थोड़ा सा पूरे इलेक्ट्रिकल सिस्टम को भी प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो आप चाहें तो वो भी चीज़ कर सकते हैं। अब ये रिकॉर्ड कैसे करता है, तो इसको रिकॉर्ड करने का एक अलग तरीका होता है इस कैमरे के अंदर। ये, अ, सारी चीज़ें बिल्कुल ऑटोमेटिक ही होती है, आपको कोई बटन वगैरह दबाने की ज़रूरत है नहीं। यहाँ पर जैसे ही आप गाड़ी के अंदर चाबी लगाएंगे और घुमाएंगे, इसका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा और ये अपने आप स्टार्ट होता है।
और ये तीन तीन मिनट्स की छोटी छोटी क्लिप्स में इसको डिवाइड कर लेता है। हर एक बार जब कैमरा चालू होगा तो तीन मिनट तक रिकॉर्ड करता रहेगा, फिर कट होगा, फिर अगले तीन मिनट के लिए तुरंत चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से तीन तीन मिनट की छोटी छोटी क्लिप्स बनाई जाती है और इसके अंदर जो है वो एक अपनी मेमोरी होती है। अब कुछ dash cam जो है वो सोलह जी बी के एस डी कार्ड के साथ आते हैं, कुछ बत्तीस जी बी के साथ आते हैं। आप चाहें तो चौंसठ जी बी का भी लगा सकते हैं, माइक्रो एस डी कार्ड इसके अंदर लगता है। और जैसे ही ये कार्ड फुल हो जाते हैं तब बहुत सारे कंपनियों के कैमरा ऐसे हैं जो कि पिछले वाले जो रिकॉर्डिंग्स हैं जिनको एक्सेस नहीं किया गया है उनको ऑटोमेटिकली ओवरराइट कर देती है और जो एकदम लास्ट थ्री मिनट वाले क्लिप है उसको वैसे ही रख देता है, उसके पहले की सारे क्लिप्स को ये हटा देता है और फिर से नया रिकॉर्डिंग आपका शुरू हो जाता है। और ये जो है वो स्टैंडर्ड आपका 1080 पिक्सल्स के अंदर यानी कि एच डी क्वालिटी में रिकॉर्ड होता रहता है। आप अगर इसको थोड़ा सा नीचे लेके जाएंगे, इसकी क्वालिटी अगर थोड़ी सी कम कर देंगे तो फिर ज़्यादा समय तक ये रिकॉर्ड कर सकता है। एट वंस अगर आप इसको one zero eight zero pixels thirty frames per second पे रखते हैं तो ये तकरीबन दो घंटे का फुटेज जो है वो रिकॉर्ड कर सकता है। और जैसे ही ये दो घंटे का रिकॉर्ड पूरा हो जाएगा, लास्ट की तीन मिनट की क्लिप रह जाएगी, बाकी सारी ओवरराइट हो जाएगा, यानी कि वो इरेज हो जाएगा, फिर से नए सिरे से रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। अब बात ये आती है कि क्या ये लीगल हैं, तो देखिए बहुत से देशों में ये लीगल भी है। यहाँ पर इंडिया के अंदर उसके लिए स्पेसिफिक ऐसा कुछ कहा नहीं गया है कि ये लीगल है इलीगल है, तो आप आपकी अगर इच्छा है तो लगवा सकते हैं। हालांकि जो लोग टैक्सी वगैरह चलाते हैं, जिनकी टैक्सीज़ हैं, उनके अंदर फिर ये आपको थोड़ा सा कंसल्ट करके ही लगाना पड़ेगा, क्योंकि आफ्टर ऑल ये जो चीज़ है वो रिकॉर्ड करती रहती है गाड़ी के अंदर का। हो सकता है कि ये ऑडियो भी रिकॉर्ड करे तो लोगों की कुछ प्राइवेट बातें हैं तो वो भी रिकॉर्ड हो जाएंगी, तो इसकी वजह से ये चीज़ जो है वो देखना ज़रूरी बन जाता है। अगर आपको लगाना है तो एक तो पहले ही सारी लीगल चीज़ें जो हैं उनकी तरफ देख लें और ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है वो टर्न्ड ऑफ रखें। हालांकि मैं तो कहता हूँ कि जो अपनी प्राइवेट कार्स होती हैं इनके अंदर भी इसका अगर आप ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑफ ही रहे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि अपनी जो बातें जनरल हो रही हैं वो भी उसके अंदर रिकॉर्ड फिर हो सकती है। अगली बात ये आती है कि क्या ये कैमराज रात को भी रिकॉर्ड करते हैं, तो जी हाँ, ये कैमराज जो है वो रात को भी रिकॉर्ड कर लेते हैं। इसके अंदर डब्ल्यू डी आर या एच डी आर जैसी जो टेक्नोलॉजीज़ हैं ये रात में एक अच्छा विजन देने में बहुत ज़्यादा काम में आती है। इसी के साथ साथ आ, कुछ कैमरा ऐसे भी आते हैं जिनके अंदर सोनी कंपनी की तरफ से एक सेंसर लगा हुआ आता है, E X M O R sensor इसको कहा जाता है। और ये सेंसर जो है वो रात के समय में पिक्चर क्वालिटी को बहुत ज़्यादा सुधार देते हैं फाइनल आउटपुट के अंदर। तो इसकी वजह से अगर आपके कैमरे में ये वाला सेंसर लगा हुआ है सोनी का तो और भी ज़्यादा बेहतर बात हो जाएगी, ये रात में भी अच्छी तरीके से रिकॉर्ड कर पाएगा। अब जो बात मैंने आपको पहले बताई थी कि कुछ कैमराज ऐसे भी हैं जो कि पार्किंग मोड में भी चलते रहते हैं, तो दोस्तों इसके लिए जो है वो आपके पास एक कांस्टेंट यहाँ पर Power supply होना चाहिए। इसके लिए ये Power supply जो है वो आपके बैटरी से चलता रहता है। आप चाहें तो इस मोड को ऑफ भी कर सकते हैं, लेकिन आप अगर किसी ऐसे इलाके में रहते हैं जहां पर गाड़ी जो है आपकी वो रास्ते के ऊपर पार्क्ड है और वहां पर बहुत सारे लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो कि गाड़ी को कुछ नुकसान पहुंचाते हैं या पंक्चर करने की कोशिश की जाती है, तो ऐसे में आप इस मोड को ऑन रख सकते हैं और ये बिल्कुल जैसे गाड़ी चालू रहने पर जैसे रिकॉर्ड करता है, दो-दो घंटे का फुटेज रिकॉर्ड कर लेता है और फिर उसको ओवरराइट करता है। बाकी एक चीज़ मैं आपको जो बताना भूल गया वो ये है कि आप अगर ज़्यादा क्षमता वाला कार्ड उसके अंदर डालेंगे तो फिर जो रिकॉर्ड करने का अवधि है वो भी बढ़ जाएगा। जहाँ पर आप सिक्सटीन जी बी कार्ड अगर डालेंगे तो दो घंटे का रिकॉर्ड होगा, आप बत्तीस जी बी का डालेंगे तो चार घंटे का रिकॉर्ड होगा और वाइस वर्सा। और अगर ज़्यादा क्षमता वाला कार्ड डालेंगे तो ये और भी बढ़ सकता है। कुछ कुछ तो कार्ड्स ज़्यादा क्षमता वाली अगर हैं, एक सौ अट्ठाईस जी बी वगैरह का कार्ड है, तो आप इसको अगर कैमरा सपोर्ट करता है तो आप इसको पूरी तरीके से फोर के में भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। 1440 मेगापिक्सल्स तक ये कैमरा जो है वो रिकॉर्ड कर सकता है, तो आप चाहें तो उसमें भी करा सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा स्पेस खा लेता है, उतनी ज़्यादा की ज़रूरत होती नहीं है। तो नॉर्मल 1080 पिक्सल्स भी फाइन है। इसी के साथ साथ ये जो फुटेज अगर आप चाहते हैं कि कैमरा इसको ओवरराइट ना करे तो आप उसको सिंपली कार्ड को बाहर निकाल लीजिए, अपने फ़ोन, लैपटॉप, टैबलेट जो भी है उसके अंदर आप इसको परमानेंटली सेव कर सकते हैं, फाइल बिल्कुल इंटैक्ट रहेंगी और फिर से कार्ड को आप कैमरा में डाल दीजिएगा। तो ये इस तरीके से काम करता है। अब आप कहेंगे कि एक्सीडेंट के सिचुएशन में ये कैमरा किस तरीके से रिएक्ट करता है, क्या ये एक्सीडेंट के पल को भी बहुत ज़्यादा जर्क लगने के बावजूद भी रिकॉर्ड कर पाता है? तो इसका जवाब है हाँ। तो जहाँ तक एक्सीडेंट हो रहा है ये रिकॉर्ड करता रहता है, लेकिन जैसे ही इसको ये पता लगता है कि बहुत इम्पैक्ट हो रहा है, बहुत क्रैश हो रही है गाड़ी, तो ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग जो है वो पॉज हो जाता है और अब तक जितनी रिकॉर्डिंग हुई है वो पूरी तरीके से लॉक्ड हो जाती है। उस रिकॉर्डिंग को ओवरराइट नहीं करता है कैमरा, उस रिकॉर्डिंग को वैसे का वैसा रखता है, जिससे कि आप उसको कार्ड को एक्सेस करके वो पूरा डेटा ले सकते हैं। ये बड़ी ही अच्छी चीज़ है कि जब तक उसको ये डिटेक्ट नहीं होता है कि एक्सीडेंट नहीं हो रहा है तब तक ये ओवरराइट करता रहता है, लेकिन जैसे ही जिस पल भी उसको ये डिटेक्ट हो जाता है कि गाड़ी का क्रैश हो रहा है, वो रिकॉर्डिंग वहाँ पर करता है, पॉज करता है और ओवरराइट से भी आपको प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो इस तरीके से जो है वो डैश कैम्स आपकी गाड़ी के अंदर काम करते हैं और इसकी वजह से ये नॉर्मल कैमरा से थोड़े से अलग होते हैं। अब अगर नॉर्मल डीएसएलआर कैमरा वहाँ पर रख दें और उसको रिकॉर्डिंग दबा करके छोड़ दें तो ये सारे फीचर उसके अंदर आएंगे नहीं। साथ ही साथ नाइट मोड में इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा और ना ही ये आपकी गाड़ी के पावर से चल सकता है। तो इसकी वजह से dash cam जो है वो कॉम्पैक्ट भी होते हैं और आपके लिए सुरक्षा के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होते हैं।
तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं देख रहा हूँ आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। देखिए मेरी मेहनत अगर आपको पसंद आ रही है, वीडियोज़ पसंद आ रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।